तो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे इस एपिसोड में। दोस्तों आज हम बताएंगे आपको कि आप अपने जीमेल को मोबाइल में डार्क मोड में कैसे सेट कर सकते हैं। दोस्तों डार्क मोड में सेट करना इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है आजकल क्योंकि बहुत सारे ऐप जैसे फेसबुक है या दोस्तों व्हाट्सएप है, सब लोग डार्क मोड का ऑप्शन ला रहे हैं। डार्क मोड होने से दोस्तों सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि आपकी आइज़ में ज़्यादा स्ट्रेन नहीं पड़ता है और आप बड़े आराम से यूज कर पाते हैं दोस्तों किसी भी ऐप को। तो इसी तरह जीमेल का हमने डेस्कटॉप वर्जन का पहले ही वीडियो बना दिया था। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मोबाइल के बारे में। दोस्तों आइए शुरू करते हैं।
तभी हो पा रहा है। तो सेटिंग में आपको चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों एक सिस्टम में आप चले जाइए और आपको ये यहाँ पे चले जाइए और सिस्टम अपडेट जहाँ लिखा हुआ है दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अपडेटेड टू एंड्रॉयड 10 है ये। तो ये एंड्रॉयड 10 में दोस्तों हमारा सिस्टम ऑलरेडी अपडेटेड है, इसलिए ये पॉसिबल है। एंड्रॉयड 10 से नीचे जिसका भी ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉयड का है उसमें दोस्तों नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों सेटिंग में कई आ, कहीं अन्य जगह भी हो सकती है। वैसे अबाउट में जैसे सैमसंग का फ़ोन हो तो आपको अबाउट फ़ोन में इसकी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपके एंड्रॉयड का वर्जन कौन सा है। तो दोस्तों चलिए अब आपको दिखाते हैं
कि कैसे आप दोस्तों ये सेटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने मोबाइल में जीमेल के ऐप को ओपन कर लीजिए। जीमेल को जैसे जै, ऐप को जैसे ही ओपन करेंगे दोस्तों तो आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। तो दोस्तों आइए हम आपको बताते हैं
का ऐप है, इसको मैंने टैप कर दिया। टैप करने के बाद दोस्तों ये जीमेल का ऐप ओपन हो गया है। अब इसमें टॉप में जो लेफ्ट कॉर्नर में तीन हॉरिजॉन्टल की लाइनें दी हुई हैं जो सर्च मेल से पहले लेफ्ट साइड में है, वहाँ आपको फिंगर से टैप कर देना है। तो दोस्तों जैसे टैप करते हैं तो आपको यहाँ बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी, लेकिन यहाँ कुछ देखने की ज़रूरत नहीं, आपको जाना सीधे सेटिंग में। तो सेटिंग दोस्तों नीचे दिया हुआ है, आप वहाँ देख लीजिए। तो सेटिंग में आपको अपने फिंगर से टैप कर देना है। ऐसे में कभी-कभी देखिए दोस्तों डार्क मोड में करने का मेन मकसद जो होता है, पर्पज़ होता है कि आपकी आइज पर स्ट्रेन ना पड़े, क्योंकि जब ब्लैक बैकग्राउंड होता है तो उसमें स्ट्रेन कम पड़ता है। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आजकल फेसबुक है, व्हाट्सअप है, ये सभी इंक्लूडिंग जीमेल, सब लोग अपने डार्क मोड का ऐप भी जारी कर दी हैं दोस्तों। लेकिन एंड्रॉयड 10 की इसमें ज़रूरत होगी। इसी तरह दोस्तों एप्पल यानी आईफोन जो होते हैं उनमें भी आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आप यहीं पे चले जाइए लेफ्ट साइड में जहाँ पे हॉरिजॉन्टल बार में टैप करना था, उसके बाद सेटिंग में चले जाइए। सेटिंग में जैसे मैंने ये टैप किया, सेटिंग में आने के बाद दोस्तों ये आपको सबसे ऊपर ही जनरल सेटिंग आपको दिखेगा। जनरल सेटिंग के ऊपर आपको फिंगर टैप करना है यानी क्लिक करना है। तो ये मैंने कर दिया। तो दोस्तों सबसे ऊपर ही आप देख पा रहे हो कि थीम दिख रहा है। अगर आप एक पिछला वीडियो देखेंगे दोस्तों जिसमें कि हमने Android 10 में अपडेट करने का एक वीडियो बनाया था, उसमें भी ये चीज़ हमने दिखाई थी। तो उस समय हमारा Android 8 था, तब ये जनरल सेटिंग में थीम एग्जिस्ट ही नहीं करता था, थीम नहीं आता था। तो दोस्तों अब आप देख पा रहे हो कि इसमें थीम का ऑप्शन आने लगा है। अब आपको थीम के ऑप्शन में ही टैप कर देना है फिंगर से, तो आपको इसमें ऑप्शन ये जो है दिखेंगे तीन तरह के ऑप्शन, एक है लाइट मोड, दूसरा है डार्क मोड और तीसरा है सिस्टम डिफ़ॉल्ट। तो अभी हमारे पास सिस्टम डिफ़ॉल्ट है, जिस तरह से डिफ़ॉल्ट रूप में जीमेल दिखता है। तो हमको अगर डार्क मोड में करना है तो डार्क मोड को सेलेक्ट कर लेना होगा। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे सारा का सारा ये डार्क मोड ऑटोमेटिकली हो चुका है, आपके सामने तुरंत ही ये जनरल सेटिंग्स में ही हो चुका है। आप पीछे मान ले जाते हैं तो ये पीछे भी सब जगह डार्क मोड ही है। तो दोस्तों आपने देखा होगा ये ब्लिंक करके पहले पुराने से डार्क मोड में चला गया है। तो अब ये हमारी सारी मेल्स डार्क मोड में आपको दिख रहे होंगे। पूरा का पूरा ये जो सेटअप है ये पूरा का पूरा डार्क मोड में आने लगा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने जीमेल को डार्क मोड में कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। डार्क मोड में अपने एंड्रॉयड फ़ोन में इस तरह से आप कर सकते हैं बड़े आसानी से, जैसे हमने दोस्तों बताया। तो बहुत ही आसान है फ्रेंड्स। आपको एक तो एंड्रॉयड का फ़ोन है तो आपके जो ओएस है वो Android 10 होना चाहिए, सबसे पहले इंश्योर कर लीजिए, इसके नीचे में ये होगा ही नहीं। उसके बाद जो सेटिंग है हमने आपको जैसे बता दिया कि तीन हॉरिजॉन्टल बार में यहाँ पे क्लिक करके फिर सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद जनरल सेटिंग में जाना है। उसके बाद यहाँ पर जहाँ थीम है यहाँ पर आपको डार्क थीम को सेलेक्ट कर लेना है। तो दोस्तों बस इतना ही करना होता है, इतने में ही आपकी जीमेल को डार्क मोड में ये कन्वर्ट कर देगा, यानी उसकी थीम डार्क मोड में हो जाएगी, जिससे आपको जो भी इसमें से बेनिफिट्स हैं वो ज़रूर होंगे। तो दोस्तों बस यही बताना था। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छे से समझ में भी आ गया होगा और आप इसको सीख गए होंगे कि कैसे आप जीमेल को एंड्रॉयड अपने फ़ोन में डार्क मोड में ला सकते हैं। तो दोस्तों बस इतना ही, अगले एपिसोड में फिर नई जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।